नमस्कार दोस्तों, भारतीय परंपरा को पूरी दुनिया सलाम कर रही है। विश्व नेतृत्व के लिए भारत की ओर देख रहा है। मैं नहीं कह रहा, आपको लगे कि ये बातें मैं अपने, वैसे तो सभी देशवासियों को ये अच्छा लगना चाहिए। WHO के प्रमुख ने मोदी जी की तारीफ की या भारत की प्रयासों की तारीफ की, ये तो सबने सुना होगा। उन्होंने क्या कहा ये किसी ने नहीं सुना, ये ज्यादातर लोगों ने ठीक तरीके से पेश भी नहीं किया। उन्होंने दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही, बात बहुत छोटी थी। एक तो स्मॉल पॉक्स और पोलियो के उन्मूलन में भारत की भूमिका की तारीफ करते हुए और भारत की स्ट्रैटेजी की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा था कि भारत बहुत संयम के साथ बहुत स्ट्रैटेजिकली इन बीमारियों से लड़ने का अभ्यास रखता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह थी कि बहुत तेज डिसीजन लेने की ताकत भारत के भीतर है और भारत ने इसका मुजाहरा कई मौकों पर किया है। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो कि पूरी दुनिया कह रही है, आपने देखा पूरी दुनिया जब नमस्ते करना शुरू किया तो ये हुआ कि देखिए पूरी दुनिया हमारे नमस्ते को स्वीकार कर रही। कितना सीमित दायरा, कितनी छोटी हमारी सोच है, क्या नमस्ते तक हमारी संस्कृति सीमित है? और नमस्ते तो एक हिस्सा है ही, बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, लेकिन इससे आगे और भी जहां है, इससे आगे परंपराओं की एक लंबी फहरिस्त है। इसके ऊपर मैंने कुछ लिखा था कल, मुझे लगा कि आप लोगों से भी साझा करना चाहिए। आज दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ज्योतिषीय महत्व और ये तमाम चीजें आप लगातार पढ़ रहे होंगे। नौ बजकर नौ मिनट पर दीपक जलाना है, ये भी आपको पता है। तो इस विषय पर मैं कुछ नहीं कहूंगा, इस चीज को मैं बहुत गंभीरता से लेता हूं, मैं खुद इस चीज का अनुपालन करूंगा और मुझे लगता है आपको भी करना चाहिए। हमारे एक अन्य मजहब के मित्र से हमने कहा आप भी करिएगा, तो उन्होंने कहा हमारे यहां नहीं होता। अब मुझे नहीं पता कि उनके यहाँ क्या होता है क्या नहीं, पर ये हमारे यहां मुझे बड़ा छुप गया। मैंने कहा हमारे यहां क्या होता है, ये तो यहां है, इस देश में है, आपके यहां हमारे यहां क्या होता है, ये भेद क्यों पैदा करना, खासतौर पर परंपराओं को लेकर। अब जब परंपराओं की बात होती है तो आयुर्वेद, योग, पतंजलि के योग सूत्र, ये सब आप, आप विश्वास नहीं करेंगे जितना भारत में ये लोकप्रिय नहीं है उससे ज्यादा ये पाश्चात्य देशों में है, क्योंकि भारतीय संस्कृति बीमारी आने के बाद बीमारियों से निपटने से ज्यादा ध्यान देती है कि आप बीमार न पड़ें, आप पहले से तैयार रहें। तो कोरोना महामारी आ जाए उसके बाद में आप, आप बाहर से आकर कपड़े बदलें, चप्पल जूते बाहर उतारें, आकर स्नान करें, धूप बत्ती करें, हवन करें, ये सारी परंपराएं महामारियों के के इंतजार में नहीं रहती थी, ये ऑलरेडी आपके साथ चलती रहती थी। ऋतु परिवर्तन पर बीमारियां होती हैं और आप देखिए, आप बहुत से लोग कह रहे हैं अरे ये दीपा दीपावली दीपावली कहकर इसका मजाक उड़ाया जा रहा है। बड़े मूर्ख हैं वो लोग। सारे के सारे त्योहार, उन्हें ये पता ही नहीं है, सारे के सारे त्योहार ऋतु परिवर्तन के समय इसीलिए आते हैं क्योंकि वो समय सबसे ज्यादा बीमारियों का समय होता है। हर ऋतु परिवर्तन पर बीमारियां होती है और हर ऋतु परिवर्तन पर बड़े त्योहार होते हैं और उनके विशेष महत्व होते हैं, बहुत विशेष महत्व होते हैं। वायुमंडल के लिहाज से विशेष महत्व होते हैं, साथ ही साथ प्रदूषण से या उस समय के बैक्टीरिया वायरस से निपटने के लिए उनके बहुत विशेष महत्व होते हैं। यहां तक कि हम बीमारियों की पूजा भी करते हैं। अब ये थोड़ा सुनने में अजीबोगरीब लगता है, लेकिन बीमारी को, बीमारी से पैनिक क्रिएट करना, बीमारी से डरना, वो तो है ही एक तरफ। अब आप इस पर गौर करिएगा कि भारतीय परंपरा क्या है, उसकी ताकत क्या है। एक तरफ जहां पर दुनिया की सबसे बड़ी ताकत अमेरिका के राष्ट्रपति आकर अपने देशवासियों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि डेढ़ लाख से ज्यादा लोग मर सकते हैं, अगर इतने पे भी रोक लिया तो बड़ी मेहरबानी हो जाएगी। इसके बाद में लोगों के मनोबल का क्या हाल होगा, उनके मन में किस तरह का भय स्थापित हो जाएगा। इटली के प्रधानमंत्री आकर जब रुदन करने लगे, रोने लगे पूरी दुनिया के सामने, इससे मनोबल पर क्या असर पड़ेगा? आप नेतृत्व कर रहे हैं, मैं ये नहीं कहता, देखिए सबके हौसले टूटने का एक समय होता है। ये बड़ी बड़ी ताकतें हैं, ये स्ट्रैटेजी बनाने में, दूसरों पर कब्जा करने में, व्यवसाय करने में, इस सब में तो बड़ी मजबूत हैं, लेकिन जब बात सचमुच कुदरत की मार की आती है तो हालत खराब हो जाती है, निपटना मुश्किल हो जाता है। भारतीय सनातन परंपरा में यही सबसे महत्वपूर्ण विषय था। वसुधैव कुटुंबकम और सर्वे भवन्तु सुखिना, इन दोनों चीजों को बहुत बोलते रहते हैं सब लोग, जिसको देखो वो बोलता रहता है। अब मतलब भी समझा है, वसुधैव कुटुंबकम का मतलब यह है कि हमें पूरे पूरी दुनिया की चिंता करनी है, वो नहीं बताएंगे हमको, वो नहीं बताने वाले हैं। या इतना अहंकार होता है कि कोई आपको नेतृत्व नहीं देने वाला आकर के आइए आप हमारा, ये पहला मौका है जो मेरे जीवन काल में मैं देख रहा हूं कि एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था और कई अंतर्राष्ट्रीय मंचों के बड़े प्रतिनिधि कह रहे हैं कि भारत को लीड करना चाहिए, नेतृत्व करना चाहिए इस लीड का। जी ये मेरे शब्द नहीं है, ये आप सुनिए जाकर, WHO के प्रमुख के शब्द हैं कि India should lead this battle, Bharat को इस लड़ाई का नेतृत्व करना चाहिए। इसके मायने समझते हैं आप क्यों कह रहे हैं? क्योंकि भारत के पास में वो स्ट्रैटेजी है, भारत के पास में वो त्वरित डिसीजन लेने की, फैसले लेने की क्षमता है जो अभी किसी के पास नहीं दिखाई दे रही। इसलिए लॉकडाउन के बारे में लोग सोचते रहे, हमने लॉकडाउन का फैसला जल्दी लिया।
एक जहालत ने हमें बहुत दिक्कत में डाल दिया है, बहुत दिक्कत में डाल दिया है। और वहाँ भी समस्या क्या है? अपनी जड़ों को अपना नहीं मानना। ये वही लोग हैं, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये बात हिंदू मुसलमान की है ही नहीं, ये बात है सिर्फ उन चंद लोगों की, उन चंद लोगों की जो कि बड़ी तादाद में फैलते जा रहे हैं। ये वो लोग हैं जो इस देश को अपना देश नहीं मानते हैं, इस देश के लोगों को अपना, अपना भाई नहीं मानते हैं, इस देश की परंपराओं को अपना नहीं मानते। और मेरा ध्यान आज के वीडियो में परंपराओं पर है। अगर हम बात करें कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की, तो हमारे आयुर्वेद और योग, इनको लेकर कई बातें कही गई हैं, लेकिन आधुनिक शोध या आधुनिक विज्ञान के साथ जोड़कर हमने कोई चिकित्सालय या विश्व के सामने कुछ ऐसी चीजें उपस्थित नहीं की हैं जो कि वैश्विक मानकों के ऊपर कुछ इस तरह से खरी उतरती हों कि उसको पूरी दुनिया स्वीकार करे, अपनाए, आजमाए। योग को लाइफस्टाइल के तौर पर पूरी दुनिया ने आजमाया है। इंटरनेशनल योगा डे एक बहुत बड़ी पहल भी रही है। योग को पहले से स्वीकृति मिली है। आयुर्वेद के क्षेत्र में, सर्जरी के क्षेत्र में, या क्योंकि आयुर्वेद इसलिए उत्तम माना जाता है कोई साइड इफेक्ट नहीं है, जबकि और जितनी भी होम्योपैथी को भी एक, एक संघर्ष की जरूरत पड़ती है। आयुर्वेद ने कभी उस जगह पर स्टेक रखा ही नहीं कि दुनिया के दूसरे, चाइना में भी परंपरागत मेडिसिन का इस्तेमाल करने की बहुत पुरानी परंपरा रही है, लेकिन इन सब में अगर आयुर्वेद के जानकारों के पास आप जाएँगे तो पहले तो आपको सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में मिलेंगे या हिंदुस्तान से निकले हुए विदेशों में बैठे लोग मिलेंगे, और जब आप उन, उनको कंपेयर करने जाएँगे तो आप पाएँगे कि कुदरत के सबसे नजदीक भारतीय चिकित्सा पद्धति रही है, जो हमारी परंपरा का अहम हिस्सा रही है। तुलसी दल की पूजा करना, नीम की पूजा करना, पेड़ पौधों की, नदी की पूजा उपासना करना, ये सब हमारी परंपरा का हिस्सा रहा है और इसी परंपरा के जरिए हमने बड़ी बड़ी महामारियों से लड़ाई लड़ी है। इसी परंपरा की वजह से आज भी हमारे देश में समृद्धि दिखाई पड़ती है। जो अशिक्षा है, जो गंदगी है, जो जैसे वायरस होता है ना, ये वायरस जहन का वायरस भी होता है। कुछ वायरस हैं जो घूम रहे हैं, ये भी वायरस हैं, ये भी बीमार करते हैं, राष्ट्र को बीमार करते हैं। बीमार जहनियत राष्ट्र को भी बीमार करती है। इसकी तादाद जैसे जैसे बढ़ती जाती है वैसे वैसे राष्ट्र में समस्याएँ, परेशानियाँ बढ़ती रहती हैं। इंदौर में जिन लोगों ने पथराव किया था, ऐसे दस लोग जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। जब उनका चेकअप करने जा रहे थे तो वो पथराव कर रहे थे। क्या लोग हैं और इनका विरोध क्यों नहीं करते हैं? हमारे मुस्लिम भाई क्यों नहीं करते हैं? मैं इस पर एक वीडियो बनाने वाला हूँ, मुझे लिखकर भेज रहे हैं कि तबलीगी जमात कब आया, कैसे आया और कैसे वो रुका था, और फिर वो मुझे वैष्णो देवी और यहाँ वहाँ का हवाला दे रहे। क्या मूर्ख हैं।
आप जरा एनालिसिस करिए कितने कोरोना पॉजिटिव हैं, कहां से आए हैं और ये कोरोना पॉजिटिव किस तरीके से स्प्रेड आउट कर रहे हैं। खुद को क्वारंटाइन नहीं किया, सवाल ये नहीं है कि आप कहां आकर क्या कर रहे थे, ये है ही नहीं। कोई जमात का कार्यक्रम पहली बार हो रहा था, पहली बार लोग इकट्ठा हुए थे। लोग इकट्ठा होते हैं, वैसे भी होते रहे हैं कार्यक्रम, यहाँ पे धार्मिक आयोजन नहीं होते ऐसा तो है नहीं ना, कभी बंदिश रही है हिंदुस्तान में। आपने किया क्या उससे, उससे देश का नुकसान क्या हुआ, वो बहुत बड़ी बात है। और मूर्खतापूर्ण आप कमेंट कर रहे हैं, मूर्खतापूर्ण आप सवाल कर रहे हैं। खैर मैं उन सवालों पर अब नहीं जा रहा क्योंकि मुझे पता है कि वो उसी मानसिकता से ग्रस्त है, मानसिकता समझ में आ गई है। अब हवन सामग्री से लेकर भारतीय त्योहारों की जो परंपरा रही है उसमें हमने सूतक नातक भी आप समझते होंगे कि घर में जब बच्चा होता है या कोई डेथ होती है तो भी लोगों का आना जाना बंद होता है। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा, जैसे मैंने कहा बीमारियों की उपासना, तो शीतला माता आपने सुना होगा, आप में से पता नहीं कितने लोगों को पता होगा नहीं पता होगा। ये दरअसल स्मॉल पॉक्स की जब महामारी फैली थी उसके बाद में इनका प्रादुर्भाव हुआ था और लोगों ने फिर उसको एक परंपरा के तौर पर, एक जागरूकता के तौर पर फैलाया, क्योंकि ग्रामीण इलाकों में ये चीजें बहुत जल्दी पहुंचती हैं। तो उसकी उसकी भी पूजा पद्धतियां थी, नीम का इस्तेमाल होना, ठंडे जल का इस्तेमाल होना, दूर रहना, कुछ कुछ वर्जनाएं उसमें बनाई गई थी, वो उसकी उसकी पूरी पद्धति थी और विश्वास करिए कि वो बहुत प्रभावशाली थी। मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा कि आपने सुना होगा कि कई लोगों की डेथ हो जा रही है, कई लोग ठीक हो जा रहे हैं। आखिर कोरोना का इलाज क्या है? जब पूरी दुनिया के पास कोई इलाज नहीं है तो लोग ठीक कैसे होते हैं? ये इस, इस पर जरा विचार करिएगा, मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि इसी तरह से एच वन एन वन या स्वाइन फ्लू का भी कोई इलाज नहीं रहा और मैंने उसको बार बार कहा है कि उसके उसको मैंने लिटरली विटनेस किया है, तो उसकी भयावहता को मैं जानता हूं। आपका इम्यून सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट होता है और मैंने डॉक्टरों को यही कहते हुए सुना था उस वक्त भी कि आपको आयुर्वेद की तरफ, अपने ऊपर, ब्रीदिंग के ऊपर, रेस्पिरेटरी सिस्टम को मजबूत करने, रेस्पिरेटरी सिस्टम के प्राणायाम क्या है हमारा, सारी की सारी जितनी बीमारियों की आप बात करते हैं, स्वाइन फ्लू से लेकर कोरोना वायरस, सब रेस्पिरेटरी सिस्टम को डैमेज करती है ना, आपके लंग्स को। जो मैं शंखनाद करता हूं, सब कहते हैं कि अरे वाह, आप, आपके लंग्स जो हैं वो बड़े मजबूत हैं, ये हैं वो हैं, तो इसे शंख बजाने वाले के फेफड़े कभी कमजोर नहीं हो सकते हैं, ये निश्चित तौर पर मानकर चलिए। दूसरा, वहीं वो ध्वनि वायुमंडल में जाती है, उस, उसका एक अपना महत्व होता है। अब जहां तक बात है आज की, तो आज मैं तो दिए जलाने वाला हूं और मैं आप सबसे आग्रह कर रहा हूं कि आप भी दिए जलाएं। भारतीय परंपरा में कोई भी चीज बेमानी नहीं है, आपको उसकी अक्ल नहीं, आपको उसकी समझ नहीं, तो ये उस परंपरा की गलती नहीं है। रीतियों और कुरीतियों में फर्क होता है। रीतियां बनाई गई थी समाज को व्यवस्थित और स्वस्थ तरीके से चलाने के लिए, बाद में जब उसके लॉजिक को लोग भूल गए और उनको गधे की तरह पालन करते रहे तो वो कुरीतियां बन गई। मैं रीतियों और कुरीतियों की बात नहीं करता, आप जाइए उन चीजों के लिए जिनसे आपको कोई नुकसान नहीं दिखाई पड़ता और वो हमारी परंपरा का इस, ये बहुत आसान है इस चीज को पहचानना।
आप दिए जलाइए। अब आप पहले साइंटिफिक रिसर्च लेकर एक रिसर्च पेपर पब्लिश करवा कर के दिए घर के बाहर जलाने से क्या हमारे कीट कीट नाशक का वो काम करेगा, विषाणु वायुमंडल के खत्म हो जाएंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ध्वनि से ये हो जाएगा, या तो इसकी रिसर्च करते रहिए। एक मेरे रैशनलिस्ट मित्र हैं, वो मुझसे बहुत इस तरह के सवाल करते थे, तो उन्हें एक जवाब दिया था, ऐसे सारे लोगों को एक जवाब दे रहा हूं। तुलसी की उपयोगिता लेबोरेटरी में उसके इंग्रेडिएंट चेक होने के बाद से नहीं है। तुलसी की उपयोगिता तब से है जब आप जानते भी नहीं थे कि उसके उपयोगी तत्व कौन से, तब भी वो खांसी को, बुखार को, दूसरी बीमारियों को उसी तरह दूर कर देती थी जैसे आज दूर कर देती है। अब आपने लेबोरेटरी में पता लगाकर कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर लिया कि उसकी उपयोगिता को बढ़ा लिया, हाँ उसके अर्क को निकाल लिया या ये सब एक अलग चीज है, लेकिन उपयोगिता वो जस की तस रहेगी। आधुनिक विज्ञान आपको ये बात तो बता देगा खोज करके परंपराओं का महत्व क्या है, लेकिन तब तक आपका समय बीत चुका होगा। तो इन परंपराओं का निर्वहन करें जिनसे कोई नुकसान नहीं है, जो कुरीतियों की श्रेणी में नहीं आती, उनका अनुपालन करें, ऐसा मेरा आपसे विशेष आग्रह है। आज नौ बजकर नौ मिनट पर आप दिए जरूर जलाएं और इस देश को एक बार फिर साबित करें, जैसे आपने शंखनाद, घंटीनाद, थालियां बजाकर यह साबित किया था कि हम सब एक साथ हैं, पूरा देश एक गूंज के साथ कर रहा था और पूरी दुनिया देख रही थी। आज पूरी दुनिया हमारा प्रकाश देखेगी, हमारा ओज देखेगी, हमारी परंपराओं का प्रकाश देखेगी, ऐसा मैं आपसे निवेदन करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद, आप लगातार मुझे देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद कि आप इस बात को आगे भी बढ़ा रहे हैं। मैं अभी एक बार फिर उम्मीद करता हूं कि आप, आपको ये बात अगर अच्छी लगी होगी, सच्ची लगी होगी, तो आप इसको अपने दोस्तों से भी साझा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।